नमस्कार आप देख रहे हैं हूंगार 247 और मैं आपके साथ देनुद जोहन इंसानों ने जमीन पर कई अग्मुत निर्माड किये हैं जिसके बारे में पहले कभी कल्पना भी नहीं की जा सकती थी वही हम आपको इंसानों के द्वारा किये के अग्मुत निर्माड में से एक ऐसे निर्माड के बारे में बता रहे हैं जिसके बारे में आपने सपनों में भी कभी सोचा नहीं होगा जी हाँ आज हम आपको इंसानों के द्वारा बनाए गए साउथ अमेरिका की सैक्पृरिट बैली पर बना इसकोई लॉज होटल के बारे में बता रहे हैं जो की कैपसुल के आकार का बना हुआ है इसका एक दिन का किराया करीब 20,000 उप्टे है जिसे दुनिया का सबसे खतरनाक होटल माना जाता है यह होटल लगवक 1300 फीट की उची पहाडी पर लटका हुआ है जिस पर रहना काफी खतरनाक माना जाता है लेकिन फिर भी परियत तक यहां खूप आते हैं यह होटल 24 फीट लंबा, 8 फीट चोड़ा और 8 फीट उचा है इस होटल में 4 बैट, एक बात्रूम की भी सुविता है और साथ में ही डाइनिंग रूम भी बनाया गया है यहां आने वाले हर सक्ष पहाडू की खुपसुरत नजारे देख सकें इसलिए इस होटल को पूरी धरह ट्रांस्पेरेंट रखा गया है स्काइड लोज होटल उन लोगों की पसंतीदा जगह है जिने एडवेंचर काफी पसंद है यहां से आपको प्राकरती के सारे नजारे बहुत करीब और कुछ उचाई से देखने को मिलेंगे इस स्काइड लोज होटल से आपको उपर देखने पर नीला असमान और नीचे देखने पर पत्रीली और हरी भरी जमिन साफ नजर आएगी जिसे देखकर लगेगा आप जन्नत में है इसी के साथ पेरू के इस पोटल को आडवेंचर और नेचरल फूरिजम को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया है इसे तके अद्बुत खबरे जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और सियर करें धन्यवाद